नमस्कार, जय हिंद। दोस्तों, यदि आप रेलवे ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, कांस्टेबल एसआई की तैयारी कर रहे हैं, पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, या फिर किसी भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर आपको सामान्य विज्ञान आती है, साइंस आती है, साइंस के मैं आपको क्वेश्चन लेकर आया हूं और ये क्वेश्चन 2022-23 में आपको पूछे जा सकते हैं। किसी भी एग्जाम में जहां पर साइंस आएगी ये क्वेश्चन आपको छपे मिलेंगे। इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये बिल्कुल ज्यों के त्यों छपे मिलेंगे आपको। इनको याद कर लेना, रट लेना, कोशिश करिए जो व्यक्ति, जो स्टूडेंट पिछले दो साल से तैयारी कर रहा है, पचास प्रश्न सही करके दिखाए। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। बीच बीच में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, उसके भी आंसर देते चलना, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? तो मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है आपका प्रमस्तिष्क। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, प्रमस्तिष्क प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? तो सबसे बड़ा आंतरिक अंग रहा हमारा कहलाता है यकृत। ऑप्शन नंबर बी, यकृत सबसे बड़ा आंतरिक अंग कहलाता है। सबसे शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होगी आपकी फीमर, जांग में पाई जाती है जांग की हड्डी। अच्छा, कमेंट करके बताइए शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है, कमेंट करके बताइए। भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? तो भोजन का पाचन जो है मुंह से ही प्रारंभ हो जाता है, हमारे मुख से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुख में पाचन होता है? <clears throat> तो सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का पाचन स्टार्ट हो जाता है लार से। ऑप्शन नंबर बी, मुख से कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन स्टार्ट हो जाता है। मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व इनमें से कौन सा है? तो सबसे प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन पाया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, ऑक्सीजन सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? तो लोहा आपको हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी, पालक से आयरन या लोहा प्राप्त होगा। मानव शरीर में आहार या भोजन मुख्यतः पचता है, तो आहार या भोजन मुख्यतः छोटी आंत में पचता है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी, छोटी आंत में आहार या भोजन मुख्यतः पचेगा। मनुष्य का समय तापक्रम लगभग कितना होता है? तो मनुष्य का सामान्य तापक्रम होना चाहिए, समय नहीं। सामान्य तापक्रम होता है 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। आप में से सभी बच्चे कोशिश करिए कि सेल्सियस में कितना होता है हमारे शरीर का सामान्य तापक्रम। ये तो फ़ारेनहाइट में हो गया, सेल्सियस में कितना होता है लगभग बता दीजिए कमेंट करके, लगभग कितना होता है सेल्सियस में कमेंट करके बताइए। पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस कितना होता है, कितने डिग्री सेल्सियस। मानव शरीर में जल की मात्रा बताइए। तो जल की मात्रा होती है हमारे शरीर में लगभग अस्सी प्रतिशत। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, अस्सी प्रतिशत राइट आंसर है। चाय के पौधे का वानस्पतिक नाम क्या है? तो चाय के पौधे को कहा जाता है थिया साइनेंसिस। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, थिया साइनेंसिस चाय का पौधा है।
सबसे बड़ा फल इनमें से कौन सा है? तो सबसे बड़ा फल यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं कंपोजिटी, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी कंपोजिटी ये सबसे बड़ा फल है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दलहनी पौधे संबंधित हैं, तो दलहनी पौधे आपके लेग्यूमिनोसी से संबंधित है, Leguminosae, option number C Leguminosae right answer है। गेहूं के पौधे का वनस्पति के नाम क्या है? तो गेहूं के पौधे को ट्रिटिकम एस्टिवम कहा जाता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर D Triticum aestivum right answer है। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? तो रक्त का शुद्धिकरण आपका किडनी में होगा, ऑप्शन नंबर सी किडनी में रक्त का शुद्धिकरण होता है। एक वयस्क में रक्त का औसत आयतन कितना होता है? तो एक वयस्क मनुष्य में पांच से छह लीटर रक्त होता है, आयतन होता है, option number C right answer है। नाड़ी दर कहाँ से मापी जाती है? तो जो नाड़ी दर है ये आपकी धमनी से मापी जाती है, ऑप्शन नंबर बी धमनी से नाड़ी दर को मापा जाता है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है मनुष्य की विशालतम धमनी इनमें से कौन सी है? तो मनुष्य की सबसे बड़ी धमनी आपकी aorta, option number B aorta प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, विशालतम धमनी। वाहिनी विहीन ग्रंथियों के स्रवण से स्रवण को क्या कहा जाता है? तो वाहिनी विहीन ग्रंथियों के स्रवण को हार्मोन कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी हार्मोन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? तो स्त्रियों की नसबंदी ट्यूबेक्टॉमी कही जाती है, option number B tubectomy right answer है। मनुष्य में गर्भकाल कितना होता है? तो मनुष्य में गर्भकाल नौ महीने होता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी नौ महीने प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एस्बेस्टस के कारण होने वाला प्रमुख रोग क्या है? तो एस्बेस्टस के कारण होने वाला प्रमुख रोग है आपका एफेसेमा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए एफेसेमा राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। विटामिन ए की कमी के कारण कौन सा रोग होगा? तो विटामिन ए की कमी के कारण आपको नाइट ब्लाइंडनेस हो गया। ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, मैं आपको एक बार करा चुका हूं, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा स्कर्वी रोग के इलाज में प्रयोग किया जाता है? स्कर्वी रोग के इलाज में आंवला उपयोगी है, ऑप्शन नंबर सी आंवला प्रश्न के लिए राइट आंसर है। एड्स होता है तो एड्स आपका विषाणु जनित रोग है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी विषाणु जनित रोग राइट आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए आप विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आता है। कमेंट करके तिथि और महीना जरूर कमेंट करिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बहु औषधि चिकित्सा एमडीटी इसके संक्रमण के लिए है। तो बहु औषधि चिकित्सा एमडीटी ये कोढ़ के संक्रमण के लिए, ऑप्शन नंबर आपका ए प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। नवजात बच्चों के लिए सबसे आदर्श भोजन निम्नलिखित में से क्या है? सबसे आदर्श भोजन है आपका दूध, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी दूध प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है, घुल जाता है? तो पानी में घुलने वाला विटामिन है आपका विटामिन बी, ऑप्शन नंबर यहाँ पर B vitamin B right answer है। एक कठोर परिश्रम करने वाले पुरुष को दैनिक ऊर्जा की कितनी आवश्यकता होती है, कितने किलो कैलोरी? तो 4000 किलो कैलोरी की आवश्यकता होती है एक आदमी को जो कठोर परिश्रम करता है, option number C right answer है। विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है? तो विटामिन बी टू का अन्य नाम है आपका राइबोफ्लेविन, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइबोफ्लेविन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
जापानी एनसेफी एनसेफिलाइटिस का कारण क्या होता है? तो जापानी एनसेफेलाइटिस का कारण आपका विषाणु होता है। ऑप्शन नंबर बी विषाणु प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित अनुवांशिकी रोगों में से कौन सा यौन संबंधी है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका यौन संबंधी रोग अनुवांशिक रोगों में से haemophilia. Option number A haemophilia right answer है। मीना माता रोग का कारण क्या है? तो मीना माता का रोग का कारण है आपका पारा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए पारा प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। सामान्यतः निषेचन होता है तो सामान्यतः निषेचन डिंब वाहिनी नली में होता है। ऑप्शन नंबर ए डिंब वाहिनी नली राइट आंसर है। हेनले का लूप का कार्य संबंधित है तो हेनले का रूप का कार्य उत्सर्जन तंत्र से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए उत्सर्जन तंत्र प्रश्न के लिए राइट आंसर है। मानव वक अश्मरी में पाए जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक क्या है? तो मानव वक अश्मरी में पाए जाने वाले प्रमुख रासायनिक यौगिक है आपका कैल्शियम ऑक्सलेट। ऑप्शन नंबर यहाँ पर C calcium oxalate right answer हो जाएगा। अपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है? अपोहन का प्रयोग वक की क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी वक प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? तो मानव मूत्र में यूरिया की अधिकतम मात्रा होती है। ऑप्शन नंबर सी मानव मूत्र राइट आंसर हो जाएगा। कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो कृत्रिम गुर्दा ये डायलिसिस पर कार्य करता है। Option number C dialysis right answer हो जाएगा। गुर्दे की कार्यात्मक यूनिट क्या है? तो गुर्दे की कार्यात्मक यूनिट आपकी नेफ्रॉन होती है। ऑप्शन नंबर सी नेफ्रॉन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो मूत्र में यूरोक्रोम की मौजूदगी के कारण मूत्र का पीला रंग होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। मनुष्य में रुद्र क्षमता है तो मनुष्य में रुद्र जो है आपका बोमन संपुट। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि आपकी पीयूष ग्रंथि। ऑप्शन नंबर सी पीयूष ग्रंथि राइट आंसर हो जाएगा। स्तनधारी इनमें यूरिया बनाते हैं, तो स्तनधारी जितने भी हैं यकृत या लीवर में यूरिया बनता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए यकृत या लीवर राइट आंसर है। <clears throat> मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? तो मुख्य नाइट्रोजनीय अवशिष्ट आपका यूरिया ही होता है। ऑप्शन नंबर ए यूरिया प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है, तो अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होगा आपका लैक्टिक अम्ल। ऑप्शन नंबर सी लैक्टिक अम्ल राइट आंसर है। क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? तो क्रेब्स चक्र में पायरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर है। डॉल्फिन वर्गीकृत किए गए हैं, तो डॉल्फिन ये स्तनियों में वर्गीकृत किए गए हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आज का आखिरी क्वेश्चन, वह विलुप्त पक्षी जिसके चोंच में दांत था कौन सा है? तो चोंच में दांत था ऑर्कियोप्टेरिक्स। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। वानस्पतिक नाम, मूंगफली का वानस्पतिक नाम क्या होता है? तो मूंगफली को कहा जाता है आपका एरेकिस हाइपोजिया। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी एरेकिस हाइपोजिया प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रत्यस्थ ऊतक को, ऊतक जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहते हैं उन ऊतक को क्या कहा जाता है? तो उन ऊतक को स्नायु ऊतक कहा जाता है। यहां पर आपका ऑप्शन नंबर ए स्नायु ऊतक राइट आंसर हो जाएगा। जैव कोशिका में निम्नलिखित में से क्या अनुपस्थित होता है? तो जैव कोशिका में आपका सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति ये नहीं होती, अनुपस्थित होती है। ऑप्शन नंबर ए सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति राइट आंसर है। जैव कोशिका का कौन सा भाग पावर हाउस कहलाता है? तो जैव कोशिका का आपका माइटोकॉन्ड्रिया ये पावर हाउस कहलाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी माइटोकॉन्ड्रिया प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ज्वा, ज्वर क्या है? तो ज्वर जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा रक्त कणिकाओं की सूजन। ऑप्शन नंबर डी रक्त कणिकाओं की सूजन को ज्वर कहा जाता है। बीएमडी परीक्षण किसकी पहचान के लिए किया जाता है? तो बीएमडी परीक्षण ये आपका ऑस्टियोपोरोसिस की पहचान के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी ऑस्टियोपोरोसिस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एमनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है, तो एमनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो भ्रूण के लिंग को बताता है। ऑप्शन नंबर ए भ्रूण के लिंग को राइट आंसर हो जाएगा। किस शारीरिक प्रक्रम में थ्रोम्बिन का संबंध है? तो थ्रोम्बिन का जो संबंध है ये रक्त जमाव से है। ऑप्शन नंबर ए रक्त जमाव से थ्रोम्बिन का संबंध है। एनोस्मिया कहते हैं किसको? तो एनोस्मिया ये घ्राण संवेदना की कमी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी घ्राण संवेदना की कमी को एनोस्मिया कहा जाता है। निम्नलिखित गैसों में से कौन सी प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए आवश्यक है? तो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए CO2 कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता? तो हमारे शरीर में यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से विटामिन ए का निर्माण नहीं होता। Option number A vitamin A का निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता, बाकी सभी का होता है। पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया? तो पेनिसिलिन के आविष्कारक अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे। Option number C Alexander Fleming right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। निम्न में से कौन सा किसी पारिस्थितिकी तंत्र में एक दिशीय प्रवाह को दर्शाता है? तो पारिस्थितिकी तंत्र में एक दिशीय प्रवाह को ऊर्जा दर्शाएगा। ऑप्शन नंबर बी ऊर्जा राइट आंसर हो जाएगा। गर्भाशय के लिए वैकल्पिक शब्द क्या होता है? तो गर्भाशय के लिए आपका यूट्रस वैकल्पिक शब्द होता है। Option number A uterus right answer है। मनुष्य की लाल रुधिर कोशिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो लाल रुधिर कोशिकाओं का जीवन काल 120 दिन होता है। ऑप्शन नंबर ए 120 दिन राइट आंसर हो जाएगा। हमारे शरीर में त्वचा की सतह के नीचे मौजूद वसा किसके विरुद्ध अवरोध का कार्य करती है? तो जो वसा होती है वो शरीर में ऊष्मा की क्षति के विरुद्ध अवरोध का कार्य करती है। ऑप्शन नंबर ए ऊष्मा की क्षति के विरुद्ध अवरोध का काम। गुर्दे या किडनी का संबंध इनमें से किससे है? तो गुर्दे या किडनी का संबंध आपका nephron. Option number C nephron प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा रुधिराहारी है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका मच्छर रुधिराहारी है। मच्छर में भी आपका मादा मच्छर खून पीती है। कौन सी? मादा मच्छर। नर मच्छर फूलों का रस पीते हैं, मादा मच्छर खून पीती है।
विश्वव्यापी तापन का संभावित परिणाम क्या हो सकता है? तो विश्वव्यापी तापन का संभावित परिणाम हो सकता है आपका समुद्र के स्तर में वृद्धि, फसल के स्वरूप में परिवर्तन, तट रेखा में परिवर्तन, मतलब उपरोक्त सभी। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से अंडा देने वाला स्तनपायी कौन सा है? तो अंडा देने वाला स्तनपायी है आपका कंटीला चींटीखोर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी कंटीला चींटीखोर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। एक सुरा के साथ संलग्न एक चूषक मत्स्य में दिखाई देने वाला प्राणी साहचर्य है, तो वे आपका है आपका सहभोजिता। ऑप्शन नंबर ए सहभोजिता, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? तो वसा में घुलनशील विटामिन है आपका कैल्सीफेरोल, कैरोटीन और टोकोफेरॉल। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा कैल्सीफेरोल, कैरोटीन और टोकोफेरॉल वसा में घुलनशील विटामिन। अगला क्वेश्चन देखिए, डीएनए के खंड को क्या कहा जाता है? तो डीएनए के खंड को कोडोन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए कोडोन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। ब्लबर क्या होता है? तो जो ब्लबर है ये सघन वसा के परत होते हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर बी सघन वसा के परत ब्लबर कहलाएंगे। किस उभयलिंगी पशु में पर निषेचक किया जाता है? तो पर निषेचक किया जाता है आपका केचुए में। ऑप्शन नंबर यहां पर सी केचुआ प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। निम्न में से कौन सा जैव निम्नीकरणीय है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से कागज एक जैव निम्नीकरणीय है। ऑप्शन नंबर एक कागज प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, आहार में लवण का प्रयोग, उपयोग क्या है? प्रमुख उपयोग, तो आहार में लवण का प्रमुख उपयोग है भोजन को पचाने के लिए। ऑप्शन नंबर बी भोजन को पचाने के लिए राइट आंसर है। निम्न में से कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकरण जीवाणु है? तो नाइट्रोजन यौगिकरण जीवाणु, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा rhizobium. Option number B rhizobium प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो मूत्र का पीला रंग राइट आंसर हो जाएगा, ये होता है आपका यूरोक्रोम की मौजूदगी के कारण। Option number C, option number D urochrome प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गुणसूत्रों में क्या होते हैं? तो गुणसूत्रों में आपके डीएनए तथा प्रोटीन होते हैं। Option number C DNA protein right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। पुरुषों में मरकरी के विषाक्तन से कौन सा रोग होता है? तो पुरुषों में मरकरी के विषाक्तन से मीना माता रोग होता है। ऑप्शन नंबर सी मीना माता रोग राइट आंसर है। कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि उसका श्वसन अंग क्या है? तो कॉकरोच का श्वसन अंग है आपका वातक, इसलिए वो जल में जीवित नहीं रह सकता। ऑप्शन नंबर बी वातक राइट आंसर हो जाएगा। विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है? तो विटामिन बी टू का अन्य नाम है आपका riboflavin. Option number C riboflavin प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किस चीज को अधिक खाने से ही केवल पृथ्वी की अधिक जनसंख्या का भरण पोषण हो सकता है? तो वनस्पति उत्पादन को ही खाने से पृथ्वी की अधिक जनसंख्या का भरण पोषण हो सकता है। Option number C right answer है।
दिल का दौरा किस कारण से होता है? तो दिल का दौरा हृदय में रक्त की आपूर्ति में कमी से होता है। ऑप्शन नंबर सी, रक्त की आपूर्ति में यदि हृदय की, हृदय में कमी हो जाए तब होता है। लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो लार स्टार्च के पाचन में सहायक होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी स्टार्च के पाचन में राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। प्रचुरतम मात्रा में खाद्य प्रोटीन के दोनों ज्ञात स्रोत निम्नलिखित में से कौन से हैं? तो खाद्य प्रोटीन के दोनों ज्ञात स्रोत हैं आपके सोयाबीन और मूंगफली। ऑप्शन नंबर सी, सोयाबीन और मूंगफली राइट आंसर हो जाएगा। आयोडीन की कमी के कारण क्या होता है? तो आयोडीन की कमी के कारण आपको घेंघा रोग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी घेंघा रोग प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? तो गिरगिट वर्ण की लवक के कारण रंग बदलता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी वर्ण की लवक प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है तो मानव शरीर में रक्तचाप अधिवृक्क ग्रंथि से नियंत्रित होता है। ऑप्शन नंबर ए अधिवृक्क ग्रंथि राइट आंसर हो जाएगा। विटामिन ए की कमी के कारण इनमें से क्या होगा? तो विटामिन ए की कमी के कारण नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगी। Option number C night blindness प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शरीर में सबसे बड़ी कोशिका इनमें से कौन सी है? तो शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है आपकी तंत्रिका तंत्र कोशिका। ऑप्शन नंबर ए तंत्रिका तंत्र कोशिका राइट आंसर है। अनाज वाले पौधे किस कुल से संबंधित होते हैं? तो जो अनाज वाले पौधे होते हैं ये आपके संबंधित होते हैं ग्रामिनी कुल से। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी ग्रामिनी कुल अनाज वाले पौधे के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है तितलियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो तितलियों के अध्ययन को कहा जाता है आपका लेपिडेटेरियोलॉजी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी लेपिडेटेरियोलॉजी तितलियों का अध्ययन कहलाता है। वंशागति के नियमों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो वंशागति के नियमों के अध्ययन को अनुवांशिकी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी अनुवांशिकी राइट आंसर हो जाएगा। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन आपका ऑन्कोलॉजी कहलाएगा। ऑप्शन नंबर सी ऑन्कोलॉजी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? तो घाव के अध्ययन को ट्रोमेटोलॉजी कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर सी ट्रोमेटोलॉजी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। हिस्टोलॉजी किससे संबंधित होता है? तो हिस्टोलॉजी ये ऊतक से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए ऊतक से संबंधित है, राइट आंसर है। ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो ऑर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन, पक्षी विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए पक्षी विज्ञान राइट आंसर है। मछलियों से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? तो मछलियों से संबंधित अध्ययन आपका इख्थियोलॉजी कहलाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी इख्थियोलॉजी मछलियों से संबंधित अध्ययन कहलाएगा। और आपके लिए आज का आखिरी क्वेश्चन, पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? इस प्रश्न के लिए आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ये आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, कमेंट करके बताइए पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिए। हमारे चैनल पर और भी वीडियो हैं, जाके देखिए। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।